जोतिश ग्यान चैनल के सदस्यवन अपना प्यार देने के लिए सब्सक्राइब कीजिए जोतिश ग्यान चैनल को और इस बैल आइकन को दमाएं ताकि अपलोड वीडियो की नोटिफिकेशन मिले आपको सबसे पहले नमस्कार मित्रो मैं आचारी अभीजी शर्मा हमारे आपके हम सब के चैनल जोतिश ग्यान में एक बार फिर से आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं 19 अप्रेल से 25 अप्रेल 2018 के बीच जिन बच्चों का जन्म होगा उनके बारे में तो मित्रो मैं आपको बता दू 19 अप्रेल से 25 अप्रेल के मद्य जोतिश गणना नूसार एक स्टेस्ट सयोग का निर्मान होने जा रहा है ऐसे में जिन बच्चों का जन्म 19 से 25 अप्रेल के बीच होगा उन्हें जीवन में देखने को मिलेगी जबरदस्ट सफलता जी हाँ जहां एक तरफ 14 अप्रेल को सूर्यदेव मेश राशी में प्रवेश कर उच्चिस्तान पर इस्तित होंगे वही 19 अप्रेल को शुक्र देव अपनी स्वेराशी यानी व्रश राशी में गोचर कर मालव्य नाम के पंच महापुरुश योगों में से एक महापुरुश योग का निर्मान करेंगे इस समय में जिन बच्चों का जनम होगा वैबालक IS, RAS, IPS, डॉक्टर, इंजिनीरिंग शेत्र में जबर्दस्त मुकाम हासिल करने वाले होंगे यदि यही बच्चे बताई गई फिल्स में काम ना करके स्वयम का व्यवसाय करना चाहेंगे तो टॉप क्लास बिजनिस के धनी होंगे इस एक सप्ता हमें होने वाले बच्चे जीवन में समस्त प्रकार के भौतिक सुखों को प्राप्त करने वाले होंगे रुपिया, पैसा, दौलत, शोहरत ये शुमान, प्रतिष्टा ये सब इनके जीवन में इने प्राप्त होगी समाज परिवार अपने कर्म शेतर में व्यक्ति विशेश की पदवी इने देखने को मिलेगी इस वीडियो के माध्यम से ये जानकारी देने का मेरा यही उद्देश है कि अप्रेल में जिन गर्बवती महीलाओं को संतान होने वाली है ऐसी महीलाएं या उनके परिवार के सदस्य डॉक्टर से कंसल्ट करकर इस समय में संतान प्राप्ति का लाप्राप्त करें तो देखने को मिलेंगे स्रिस्ट परिनाम मैं शमा चाहता हूँ किन्तु फिर भी आपको कहना चाहूँगा कि यदि डॉक्टर आपको कहे कि 25 अप्रेल के बाद में नॉर्मल डिलेवरी होने के चांस है और यदि 25 अप्रेल से पहले डिलेवरी करते हैं तो आप्रेशन करना पड़ेगा तो भी मैं समस्त गर्बवती बहनों को कहना चाहूँगा कि ऐसा योग बार-बार देखने को नहीं मिलता और जब यही संतान आपका समाच परिवार में नाम रोशन करेगी तो मही नहीं सभी लोग जानते हैं कि माता-पिता से ज़्यादा खुशी शायद इस दुनिया में किसी को नहीं होती तो गर्बवती महीलाओं से मेरा यही निवेदन रहेगा कि यदि डॉक्टर कहता है कि 25 से पहले ऑपरेशन करना पड़ेगा तो भी ऐसा चांस ले सकते हैं यहां मैं आपको एक बात और बताना चाहूँगा कि जो माता-पिता इस समय का लाब लेना चाहते हैं उन्हें अपने आसपास यदि कोई जोतिशा चारिये हो तो उनसे पता अवश्य कर लेना चाहिए कि मेश लगन, सिंग लगन या कुम लगन कब आ रहा है इन लगनों में जिन बच्चों का जन्म हुगा उन्हें शत्रतिशा जीवन में सफलता देखने को मिलेगी इस वीडियो को अपने फेस्बुक ग्रूप्स, वाट्सप ग्रूप्स में अधिक से अधिक शेयर करें ताकि जिन गर्बवती महीलाओं को अप्रेल में डिलेवरी होने वाली है उन तक ये खबर अवश्य पहुँच जाए आशा करता हूँ मिरे द्वारा दी कई ये जानकारी आपको पसंद आएगी अगर पसंद आये तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें कल ऐसी एक और रूचक जानकारी के साथ आपके सामने प्रस्त होंगा तब तक के लिए नमस्कार